नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप दिख सकते हैं मेरे हाथ में है Realme X50 Mobile और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि यहां पे आप Hotspot की सेटिंग कैसी कर सकते हैं तो Hotspot की पूरी सेटिंग के लिए यहां पर आपको क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको परना नाट किसको शियर भी कर सकते हैं कितने भी लोगों को ठीक है और personal hotspot setting पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ इसका नाम कट करके यहाँ पे आप कुछ भी डाल देंगे जो आपका hotspot का नाम है और यहाँ पे इसे कट करके जो भी आप password सेट करना चाहते हैं वो आप लगा देंगे और इसके बाद यहाँ पे आप इन दोनों को रहने देंगे और इसके बाद safe पे click कर देंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका hotspot का नाम और password यह है और यहाँ पे connection management पे अगर आप click करते हैं तो यहाँ पे आप जैसे block list किसी को कर रखा है तो यहाँ पे आप देख सकत और हटा सकते हैं और यहां पे maximum allow connection का option जो आता है आप इस पे जब क्लिक करेंगे तो आप दिख सकते हैं कम जाए जदा आप 10 mobile अपने phone से connect कर सकते हैं ठीक है एक time पे और यहां पे minimum आप एक भी कर सकते हैं और दो भी कर सकते हैं तो मैं दो पे क्लिक कर दूँगी और इसके बाद data restriction की बारी आती है आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहां पे आप दिख सकते हैं कि यह unrestricted है यानि कि आप unlimited data share कर सकते हैं तो यहां पे आप limit लगा सकते हैं जैसे 10 GB share करना चाते हैं 5 GB, 500 MB, 200 MB, 50 MB या 10 MB तो मैं यहां पे 50 MB कर लूँगी तो देख सकते हैं कि मैंने 50 MB select कर लिया है इसके बाद back कर दूँगी तो इस step से आप यहां पे इसे आउन रहने देंगे और इस step से आप यहां पे इसे manage कर सकते हैं तो आई होप गईसे वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा इसी टाइप के और इंट्रसिंग वीडियो देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहेगा तो चले मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार